क्योंकि Emotional Stability हमारी लाइफ में सबसे बड़ा टूल हो सकती है किसी भी क्रॉनिक प्रॉब्लम से डील करने के लिए। एक चीज़ मैंने सीखी लोगों के बारे में इससे कि जब तक ह्यूमन बीइंग्स के बारे में सीखी कि जब तक कोई चीज़ हमारे साथ में नहीं होती है तब तक हमें पता नहीं चलता है कि किसी और के ऊपर क्या बीत रही है। और इसीलिए ये एक बहुत अच्छी चीज़ होगी अगर कोई हमसे बोले कि उन्हें कोई प्रॉब्लम हो रही है और हमारे उस प्रॉब्लम को ना समझ पाने के बावजूद भी हम उनके साथ कोऑपरेट करें। Overtraining Syndrome किसी भी एथलीट के लिए एकदम एक नाइटमेयर जैसा होता है, लाइक एक बुरे सपने जैसा। <laughs> आ, हाँ, एक्चुअली सच में होता है। तो मुझे दो साल पहले Overtraining Syndrome हुआ था क्योंकि मैं अपनी बॉडी का ध्यान रखे बिना सिर्फ अपनी बॉडी की लिमिट्स को पुश किए जा रहा था। और मेरी कहानी Overtraining Syndrome के साथ में बड़ी इमोशनल है <laughs> क्योंकि इस चीज़ ने मेरी लाइफ को बहुत डिफ़िकल्ट बना दिया था उस समय। पर मैंने इस चीज़ से रिकवर किया, बहुत कुछ सीखा इससे, ना ही सिर्फ एक एथलीट होने के बारे में बल्कि लाइफ के बारे में भी। और जो भी कुछ मैंने इसमें सीखा है, इस पूरी, इस पूरे एक्सपीरियंस से सीखा है Overtraining Syndrome के, वो सब मैं आप लोगों को आज सिखाने वाला हूँ। तो चलो Intro को रोल करते हैं, शुरू हो जाते हैं। सबसे पहले Overtraining Syndrome की डेफिनेशन जो गूगल पर है वो आप लोगों को बता देता हूँ। एथलेटिक बर्नआउट और overtraining syndrome is a condition in which an athlete experiences fatigue and declining performance in sport despite continuing और increasing training. Overtraining can result in mood changes, decreased motivation, frequent injuries and even infections. और इसमें तो कम लिखा है, पता है Overtraining Syndrome के बारे में जब मैंने डीप में रिसर्च करी थी ना तो वो ज़्यादा होता था, मतलब उसमें बहुत ज़्यादा बताया था इसके बारे में। तो अगर आप में से किसी को भी Overtraining Syndrome हुआ है, अपने दिल पर हाथ रखो, बोलो all is well, and I am not joking, like actually करो ऐसा, बोलो अपने आप को कि सब ठीक है, क्योंकि अभी हाल अगर नहीं भी हुआ लाइफ में आगे चल के हो जाएगा। कैसे होगा मैं सिखाऊंगा। तो चलो सबसे पहले बात करते हैं कि मुझे कैसे हुआ था। तो दो साल पहले मैं फ़ुटबॉल की ट्रेनिंग करता था। मैं अभी भी एक एस्पायरिंग फ़ुटबॉलर हूँ, देखते हैं कहाँ तक खेल पाता हूँ। पर उस टाइम तो मुझे एकदम एक फ्रेज़ होता है, भूत सवार था, और ऐसा कहना गलत भी नहीं होगा क्योंकि मैं सुबह से लेकर रात तक सिर्फ फ़ुटबॉल के बारे में सोचता था। यही सोचता था कि मैं अगली बार ट्रेनिंग पर कब जाने वाला हूँ, अगली ट्रेनिंग में मैं कौन-कौन सी ड्रिल्स करने वाला हूँ। पर ये कभी नहीं सोचा कि उससे मेरी बॉडी को किस तरह का असर होगा या बॉडी पर किस तरह का असर होगा। और इसका बहुत अच्छा खामियाजा भुगता मैंने। और सच बताऊँ तो अभी भी पूरी तरह से सब कुछ फिनिश नहीं हुआ है।
मैं रात में एक बजे सोने जाता था और सुबह चार बजे उठकर सुबह साढ़े चार बजे ग्राउंड पहुंच जाता था। फिर ट्रेनिंग करता था आठ बजे तक, वापस आता था। फिर मुझे नींद आती थी और मैं सोने की कोशिश करता था, <laughs> लेकिन साढ़े नौ, दस बजे अगर आप सोने जाओगे तो इंडियन पेरेंट्स आपको सोने नहीं देंगे, बिल्कुल नहीं। और ऐसा ही मेरे साथ भी होता था। मुझे मेरे मम्मी पापा बोलते थे, या तो रात में सो जाओ जब सब सोते हैं, या तो दिन में खाना खाने के बाद सो जाना, क्योंकि ये दो बहुत कॉमन टाइम्स होते हैं सब लोगों के सोने के। पर मुझे सोना होता था उस टाइम पर जब लंच किया जाता है। तो मैं कभी कभी दस ग्यारह बजे तक सो जाता था, फिर शाम को चार बजे उठता था, वापस ग्राउंड, फिर ट्रेनिंग करता था तीन चार घंटे, आठ एक बजे वापस आता था रात में, खाना खाया, थोड़ी देर और फुटबॉल की वीडियोस देखे, दोस्तों से बात कर ली, फिर सो जाता था। फिर उठता था, फिर सुबह ट्रेनिंग, दिन में वापस घर, फिर सो जाओ, फिर उठो, फिर ट्रेनिंग। लाइक मैं एक दिन में दो बार ट्रेनिंग करता था और ऐसा मैंने एक महीने से तो बहुत ज़्यादा लंबे समय तक किया, क्योंकि उस टाइम पर स्कूल भी हुआ करता था, तो काफ़ी सारी चीज़ें थी एक साथ मैनेज करने के लिए। तो ये समर की बात है 2019 के, जब मुझे Overtraining Syndrome हुआ था। बहुत ख़तरनाक एक्सपीरियंस था यार वो, बहुत ज़्यादा। खैर इधर आते हैं। मैंने कई महीनों तक अपनी बॉडी को बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइट करा था, बहुत ज़्यादा मेहनत करवाता था अपनी बॉडी से, और उसको रिकवर करने के लिए ना ही सही से रिसोर्सेज देता था, मतलब ना ही अपने Nutrition पर ध्यान रखता था, और ना ही रिकवर करने को समय देता था, मतलब ना ही ढंग से आराम करता था। और इसने मुझे बहुत ज़्यादा परेशान किया, क्योंकि धीरे धीरे जो मैं रात में एक बजे सोकर साढ़े चार बजे उठता था ना, उसमें गड़बड़ होने लग गई। मुझे रात में एक बजे नींद ही नहीं आती थी, क्योंकि मैं ट्रेनिंग के बारे में सोचता था, मेरी बॉडी में एड्रेनालिन स्पाइक हो जाता था, क्योंकि मैं बहुत एक्साइटेड रहता था ट्रेनिंग को लेकर, फुटबॉल को लेकर। तो वो एक बजे की नींद धीरे धीरे कमज़ोर होने लग गई, ऐसा कह सकते हैं। और मैं चार बजे उठकर साढ़े चार बजे ग्राउंड नहीं जा पा रहा था। और ऐसा होता है, लाइक हम कोई चीज़ शुरू करते हैं और उसको मेंटेन नहीं कर पाते हैं तो हमें अच्छा नहीं लगता है, और हम किसी भी तरह से उसे मेंटेन करना चाहते हैं, पर मैं <laughs> उस टाइम पर नहीं कर सकता था। और मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आ रही थी कि एक डेढ़ घंटे सोकर ट्रेनिंग नहीं हो सकती है, पर मैं कोशिश करता था और मैं एक्चुअली गलत करता था। <laughs> मुझे याद है एक दिन मैं ट्रेनिंग से आया, मैंने खाना खाया, मैं रात में सोने गया बारह बजे, चार घंटे तक मुझे नींद नहीं आई। मैं यही सोचता रहा कि मुझे नींद क्यों नहीं आ रही है। ये सोच सोच के मुझे एंग्जाइटी हो गई और जब हमारी बॉडी में एंग्जाइटी हो जाती है ना तो मतलब जब हमारी बॉडी एंग्जाइटी को फील करती है तो हमारी बॉडी और एड्रेनालिन सिक्रीट कर देती है और एड्रेनालिन मेलेटोनिन के इफ़ेक्ट्स को सप्रेस कर देता है। देखो, मैं थोड़े साइंटिफिक यूज़ मैंने थोड़े से साइंटिफिक टर्म्स यूज़ करे, समझाता हूँ उन्हें कि वो क्या होते हैं। सबसे पहले एड्रेनालिन, ये एक ऐसा हार्मोन होता है जो कि हमारी बॉडी को फ़ाइट और फ्लाइट के लिए तैयार करता है। एट्थ क्लास में सब लोगों को इसके बारे में पढ़ाया जाता है, टेंथ में फिर से पढ़ाया जाता है। तो अगर आपने ये दोनों क्लासेस ठीक से पढ़ी हैं तो आपको पता होगा कि ये क्या होता है। एड्रेनालिन हमारी बॉडी में ऐसे रिस्पॉन्सेज क्रिएट कर देता है जिनकी वजह से कि हम एकदम से बहुत ज़्यादा इंटेंस और बहुत ज़्यादा पावरफुल मूवमेंट्स कर सकते हैं। एड्रेनालिन हमारी बॉडी को उस चीज़ के लिए तैयार कर देता है। इसी के साथ में एक हार्मोन होता है जिसका नाम होता है मेलेटोनिन, और ये हमारा दिमाग तब बनाता है जब हमारी बॉडी को सोना होता है। मतलब एक तरह से कह सकते हैं कि यही वो हार्मोन होता है मेलेटोनिन जो कि हमारी नींद के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। और देखो, क्योंकि हमारी बॉडी मिलियंस ऑफ ईयर्स में इवॉल्व हुई है और कुछ सौ दो सौ साल पहले तक ह्यूमन बीइंग्स को जान का ख़तरा हुआ करता था जंगली जानवरों से या ऐसी किसी भी चीज़ से जो कि रात में हो सकती थी। अभी तो लाइफ बहुत ज़्यादा स्टेबल हो गई है और आपको पता है कि आप रात में सोओगे और आपको ना जंगली जानवरों का ख़तरा है, ना ही आग लगने का ख़तरा है, ना ही किसी और ऐसी चीज़ से ख़तरा है जिससे कि दो चार सौ साल पहले हुआ करता था। तो तब तक हमारी बॉडी में ये रिस्पॉन्स नेचुरल सिलेक्शन के थ्रू बनता हुआ आया है। मतलब ह्यूमन बीइंग्स ने एक कैरेक्टरिस्टिक डेवलप कर ली है और वो ये है कि हमारा जो स्लीप वाला हार्मोन होता है मेलेटोनिन, जो कि अच्छी नींद के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो किसी भी एड्रेनलिन जैसे पावरफुल हार्मोन के आगे फीका पड़ जाता है। मतलब अगर हमारे सोने के टाइम पर हमारी बॉडी में एड्रेनलिन रिलीज़ हुआ है तो हमारे बॉडी में मेलेटोनिन काम नहीं करेगा, हम नहीं सो पाएंगे और हमारी बॉडी भाग दौड़ करने के लिए, इंटेंस एक्टिविटीज़ करने के लिए तैयार रहेगी। और ऐसा ही होता था मेरे साथ में भी। उस रात में पूरे चार घंटे मेरी बॉडी में एड्रेनलिन सिक्रीट हुआ और मैं ये सोच रहा था कि यार मुझे नींद क्यों नहीं आ रही है। हालांकि मैंने तब तक इतना स्पोर्ट्स साइंस नहीं पढ़ा था और मैं ह्यूमन बॉडी को इतने अच्छे से नहीं जानता था, तो मुझे ये नहीं पता था कि हो क्या रहा है और मुझे ये भी नहीं पता था कि मैं अपनी बॉडी के साथ में गलत कर रहा हूँ। पर वो पूरी रात एंग्जाइटी में बीती, पता है। मुझे याद है मैं सुबह चार बजे उठा था, मैंने लाइट जलाई, घड़ी में टाइम हो रहा था चार सुबह के।
अब सोचो सुबह के चार बज रही है, मुझे एंग्जाइटी हो रही है कि यार नींद नहीं आई, सुबह चार बजे ट्रेनिंग पर जाना है। और देखो चार तो बज ही गई। <laughs> क्या ऐसा लगा था वो सिर्फ मैं ही जानता हूँ। उसके बाद मैंने उस दिन सोचा यार ठीक है आज छोड़ो ट्रेनिंग। हालांकि मैंने बहुत ज़्यादा मन मार के उस दिन ट्रेनिंग पर ना जाने का फ़ैसला करा था। अकेले ही ट्रेनिंग करता था, पता है मैं इतना ज़्यादा प्यार करता था मैं फ़ुटबॉल से, अभी भी करता हूँ। अभी भी मैं अकेले ट्रेनिंग करता हूँ और अभी भी अगर ज़रूरत पड़े तो मैं सुबह चार बजे ट्रेनिंग करने जा सकता हूँ। लेकिन अभी मैं अपनी बॉडी का ध्यान पहले रखता हूँ, क्योंकि अगर बॉडी ठीक रहेगी तो ही हम लॉन्ग टर्म में एक अच्छे एथलीट बन पाएंगे। तो वापस चलते हैं उस रात में, या तो ऐसा कहूँ कि सुबह में। सुबह चार बजे मैं उठा, मैंने सोचा कि यार ठीक है आज छोड़ दो, बाद में देखेंगे। मैं अगले दिन सुबह उठा, पाँच ही घंटे सोया था मैं। चार बजे के बाद मुझे नींद आ गई थी और मैं नौ बजे उठा। उसके बाद मैंने इंस्टाग्राम खोला। इंस्टाग्राम पर स्क्रॉल करते करते, लाइक आप में से जो भी लोग इंस्टाग्राम स्क्रॉल करते हैं वो लोग जानते हैं कि सर्च वाले फीड में कभी भी कुछ भी दिख सकता है। ऐसे ही मेरे सर्च वाले फीड में उस दिन दिखा एक पोस्ट जिस पर लिखा था Overtraining Syndrome. खतरनाक वर्ड लाइक पढ़ने में, और ये एक्चुअली लाइक थ्रेटनिंग वाला ख़तरनाक था। मैंने उसको पढ़ा, मैंने देखा Overtraining Syndrome के इफ़ेक्ट्स क्या क्या होते हैं। सबसे ऊपर लिखा था insomnia जैसे सिम्टम्स। Insomnia एक बीमारी होती है जिसमें हमें ठीक से नींद नहीं आती है, उसके बारे में अभी बात नहीं करेंगे, पर मुझे एक्चुअली हुआ वैसा ही कुछ था। तो मैंने इंस्टाग्राम पर ये पोस्ट देखी जिसमें Overtraining Syndrome के सिम्टम्स में लिखा है insomnia के सिम्टम्स, और मुझे कल रात में नींद नहीं आई थी। मेरी नींद ऑलरेडी कुछ हफ्तों से वीक हो रही थी रात की। रात में सोने जा रहा था तो इतनी स्ट्रॉन्ग और इतनी ज़्यादा डीप स्लीप में नहीं सो पा रहा था, क्योंकि मैंने अपनी बॉडी को एक्सप्लॉइट कर लिया था, इसीलिए नहीं सो पा रहा था। पर नींद इतने समय से अच्छी ना होने के कारण मेरी आंखों ने उस चीज़ को फटाक से पकड़ लिया। एंड I was like यार ये तो मेरे साथ भी हो रहा है, ऐसा क्यों होता है, इस चीज़ को फिगर आउट करते हैं। उस दिन मैंने पढ़ा कि Overtraining Syndrome kya hota hai, और जब मैंने ये पढ़ा कि इससे recover करने में कई साल लगते हैं, तो उस मोमेंट में तो मैं काफ़ी डेवास्टेटेड था, मतलब बहुत ज़्यादा हिल गया था मैं इमोशनली। पर ठीक है, मैंने अपने आप को संभाला और उसके बाद से recovery किए जा रहा हूँ। Recovery कैसे कर रहा हूँ इस चीज़ पर भी बात करते हैं। तो उस दिन मैं ट्रेनिंग पर नहीं गया, मैंने Overtraining Syndrome के बारे में पढ़ाई करी और बहुत डेप्थ में पढ़ाई करी, जिससे कि मुझे ये समझ में आया कि ना ही सिर्फ नींद की गड़बड़ है, बल्कि बॉडी रिकवर नहीं कर पाएगी, इंजरीज से ज़्यादा ससेप्टेबल हो जाएगी, मतलब इंजरी होने का चांस बढ़ जाएगा क्योंकि recovery नहीं हुई है ठीक से। बॉडी में जो एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर्स हैं, मतलब हमारी बॉडी में जो ऑर्गन्स हैं और टिश्यूज़ हैं, वो वीक होते जाएंगे समय के साथ में, और ले देकर एक ऐसा टाइम हो जाएगा जब बॉडी फिजियोलॉजिकली ठीक से फंक्शन नहीं कर पाएगी, मतलब बॉडी अपने नॉर्मल फंक्शंस को भी ठीक से नहीं कर पाएगी। ऐसा भी हो जाता है Overtraining Syndrome में। उस साल आ, मुझे याद है उसी दिन के बाद, मतलब जब मैं रात में चार बजे तक सो नहीं पाया था, उसके बाद एक और दिन था उसी साल में, मुझे डेट भी याद है एक्चुअली, पर मैं उस चीज़ के बारे में अभी इतने डीप में बात नहीं करूँगा। ले देकर हुआ ये था कि मैं सोने की कोशिश कर रहा था स्कूल से आकर। दो साल पहले तक मैं स्कूल भी जाया करता था, बढ़िया दिन थे। <laughs> तो मैं स्कूल से आकर सोने की कोशिश कर रहा था और मेरी क्योंकि नींद बहुत ज़्यादा वीक हो गई थी, लाइक ऐसे नॉर्मल तो अभी तक भी नहीं हुई है, धीरे धीरे होगी, कुछ साल और लगेंगे, पर लाइक मेरी नींद बहुत ज़्यादा वीक थी। तो मैं अगर सोने की कोशिश करता और कोई भी आवाज़ हो जाती, लाइक मैं सो रहा हूँ या मैं सोने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं धीरे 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 करके स्लीप में और ज़्यादा डीप जा रहा हूँ और एकदम से ऐसी आवाज़ हो जाए, तो मेरे कान उस आवाज़ को पकड़ते थे, मेरा दिमाग उस आवाज़ के ऊपर फोकस करने लग जाता था। मेरे दिमाग में जो शांति होती थी, जो कि हम सोने के पहले लाइक हमारा दिमाग शांत हो जाता है सोने के पहले, एकदम फ्लो में थॉट्स रन करते हैं, वो चीज़ नहीं हो पाती थी। और मैंने जितनी भी थोड़ी बहुत लाइक मैं थोड़ा बहुत जितना भी नींद में जाता था ना, उससे बाहर आ जाता था और उसके साथ में मेरी बहुत तेज़ हार्ट बीट हो जाती थी। और ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ थी यार, लाइक एक ऐसे बच्चे के लिए तो बहुत ख़तरनाक थी जिसको यही नहीं पता है कि Overtraining Syndrome kya hota hai और बॉडी का ध्यान कैसे रखना चाहिए। हालांकि तब तक मैंने पढ़ लिया था ये सब क्या होता है, पर इतने अच्छे से नहीं जानता था जितने अच्छे से अभी जानता हूँ। तो मैं सोने की कोशिश कर रहा था, थोड़ा बहुत नींद में गया, उसके बाद मुझे फ़ोन पर बात करने की आवाज़ आई और मेरी नींद टूट गई। मेरी हार्ट बीट बढ़ी और मैं धीरे धीरे नींद से बाहर आ गया और मेरी हार्ट बीट बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई और इसी के साथ में मेरी बॉडी में एड्रेनालिन दौड़ने लग गया एकदम से। जबकि मेरा दिमाग ऐसे किसी भी चीज़ पर लेकर लाइक किसी भी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड नहीं था। मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे एड्रेनल ग्लैंड्स का कंट्रोल ही छूट गया है दिमाग से, मतलब वो अपनी इच्छा से एड्रेनालिन बना रहे हैं, अपनी इच्छा से कुछ भी कर रहे हैं और मेरी उसकी वजह से नींद नहीं हो पा रही है। और इस चीज़ से मुझे बहुत एंग्जाइटी होती थी यार शुरू शुरू में, बहुत ज़्यादा। इसी वजह से मैंने सुबह उठकर ब्रेथ वर्क स्टार्ट करा, थोड़ा सा लाइट फॉर्म ऑफ मेडिटेशन होता है वो।
उसके बाद मैं रात में बारह बजे सोने जाता था और सुबह छः बजे उठ जाता था। मैंने बहुत रिलीजियसली अपने स्लीप स्केड्यूल को बनाए रखा कई महीनों तक, क्योंकि तब स्कूल भी हुआ करता था तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं सो पाता था। लेकिन मैं वीकेंड्स में और छुट्टी वाले दिनों में ज़्यादा सोकर अपनी नींद को कवर कर लेता था। और ऐसे करते करते मैंने लॉन्ग टर्म में अपनी बॉडी को काफ़ी आराम दिया, सिर्फ उसी एक साल में। उसके बाद कोविड वाला लॉकडाउन हुआ, स्कूल तो जाना नहीं है, लॉकडाउन अलग लग गया है, तो अब मैं आराम से आठ आठ नौ नौ घंटे सोता था। और देखो, Overtraining Syndrome अगर आप में से किसी को भी हुआ है और insomnia जैसी चीज़ें हो रही है, तो ये एक टिप आपकी लाइफ बचा सकती है, लिटरली बचा सकती है। और वो ये है कि जब तक नींद नहीं आती तब तक इस चीज़ के बारे में मत सोचो कि नींद क्यों नहीं आ रही है। अब मुझे पता है आप सोचते ही होगे और आप सोचोगे ही सही, पर अपने आप को मेंटल श्योरिटी दो कि मैं पूरी नींद कर लूँगा, भले ही से मेरी लाइफ को मतलब जागते समय जो भी चीज़ें करता हूँ उन्हें कितना भी इधर उधर करना पड़े, लेकिन मैं अपनी बॉडी का ध्यान रखने के लिए पूरी नींद लूँगा। इस तरह की मेंटल श्योरिटी अपने आप को दे दो दिमाग में, आपका दिमाग कूल डाउन हो जाएगा, आप आराम से सोने जा पाओगे। और एक बार जब आपकी नींद लग जाती है ना, तो स्लीप को डिस्टर्ब मत करो, कम से कम आठ नौ घंटे अच्छे से सो, बिना बिस्तर से उठे, बिना जागे, अलार्म लगाए बिना सो जाओ। अगर आप अपनी लाइफ के दूसरे एस्पेक्ट्स को शिफ्ट कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि ये एक चीज़ आपको रिकवर करने में सबसे ज़्यादा हेल्प करेगी। ठीक है, मैं भी ऐसे ही करता था। मैं अपनी लाइफ के अलग अलग एस्पेक्ट्स को, लाइक नहीं यार, कोविड के टाइम पर इतने ज़्यादा एस्पेक्ट्स नहीं थे लाइफ में, तो मैं रात में देर तक जागता था, फिर सब सो जाते थे, एक आवाज़ नहीं होती थी, ना ही घर में ना ही कॉलोनी में, तब मैं सोने जाता था, अच्छे से सोता था, दस ग्यारह बजे सुबह उठ कर, सुबह उठता था। और ऐसा मैंने कई महीनों तक करा। इसकी वजह से मेरी स्लीप और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर हो गई। और इसी के बाद मैंने एक और चीज़ करी, और वो ये थी कि मैंने रिक्वेस्ट कर कर के हाथ पैर जोड़ जोड़ के मम्मी पापा से उनका रूम ले लिया। अभी भी मैं साल में कुछ महीनों तक मम्मी पापा के रूम में सोता हूँ, जिससे कि मेरी स्लीप और ज़्यादा स्टेबल रहे। अगर आप ऐसा कुछ एडजस्टमेंट कर सकते हो ना, जिससे कि आप अपने डिज़ायर्ड टाइम पर अच्छे से सो पाओ, तो ऐसा कुछ भी कर लो, ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। लेकिन जो पहली टिप थी कि एक बार नींद लग जाए उसके बाद उसको नहीं खुलने देना है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ऐसा करते करते लाइक मेरे मम्मी पापा से उनका रूम ले लिया थोड़े महीनों के लिए। उसके बाद छुट्टियाँ ली ट्रेनिंग से काफ़ी, दोस्तों के साथ घूमा, लाइफ के और एस्पेक्ट्स को डिस्कवर करा। क्योंकि लाइक आप लोग भी सोच ही सकते हो, सुबह ग्राउंड, शाम को ग्राउंड, फिर सुबह ग्राउंड, फिर शाम को ग्राउंड, क्या लाइफ बची ग्राउंड के अलावा? मतलब ऑब्वियसली बहुत बड़ी लाइफ होती है, उसके अलावा भी बहुत सारे एस्पेक्ट्स रह गए। लेकिन जब मैं ट्रेनिंग से पूरे पूरे दिन ऑफ लेता था, कहीं कहीं दिनों तक भी ट्रेनिंग नहीं करता था, जिससे कि मेरी बॉडी रिकवर कर पाए, तब मैंने लाइफ में और चीज़ें डिस्कवर करी, जैसे दोस्तों के साथ में घूमना, मस्ती करना, ये सब चीज़ें मैं पहले भी करता था, पर हमेशा दिमाग में ट्रेनिंग हुआ करती थी। तो मैंने उस चीज़ को दिमाग से रिलीज़ कर दिया, इंटेंसिटी कम कर दी ट्रेनिंग से रिलेटेड थॉट्स की, और मेंटली और ज़्यादा स्टेबल हो गया मैं। इसी के अलावा मैंने थोड़ी देर पहले एक और पॉडकास्ट रिकॉर्ड करा है, जो कि इसका एपिसोड सिक्स है, उसको जा कर के देखना, वो आपको इमोशनली स्टेबल कैसे होना है इस चीज़ को सिखाएगा। और Overtraining Syndrome में बारह बज जाती है Emotions की, लाइक कभी भी एंग्जाइटी हो जाती है, कभी भी कुछ भी हो जाता है। और इसीलिए अगर आप उस पॉडकास्ट को देखते हो, लाइक मैं हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, उस पॉडकास्ट को देख लो अगर आपको Overtraining Syndrome है तो, या आपको कोई भी Overtraining Syndrome से रिलेटेड चीज़ है तो, या कोई भी ऐसी बीमारी है जो कि ठीक होने में कुछ साल लग सकते हैं। क्योंकि Emotional Stability हमारी लाइफ में सबसे बड़ा टूल हो सकती है किसी भी क्रॉनिक प्रॉब्लम से डील करने के लिए। तो वापस आते हैं मेरी कहानी पर। इस साल मैंने एक और चेंज करा है अपने स्लीप स्केड्यूल में, और वो ये है कि मैं रात में अगेन there से सोता हूँ, सुबह देर से उठता हूँ। मैंने इस चीज़ को इंश्योर कर लिया है कि मैं आठ घंटे की नींद किसी भी हालत में रोज़ लेता हूँ। अगर कभी नहीं हो पाती है तो अगले दिन थोड़ी सी ज़्यादा ले लेता हूँ, या एक आध दिन कभी नहीं हो पाती है तो ठीक है, कोई बात नहीं, क्योंकि अभी मैंने काफ़ी ज़्यादा रिकवर कर लिया अपनी स्लीप को, काफ़ी ज़्यादा मेरी बॉडी रिकवर कर गई है Overtraining Syndrome से, लाइक एट्टी नाइन्टी परसेंट, शायद उससे भी ज़्यादा, पर ये एक दिन में नहीं हुआ है, बहुत समय लगा है इसको। और अगर आपको इससे रिकवर करना है आपको भी समय लगेगा। उस समय के होने तक अपने आप को ये इमोशनल मेंटल श्योरिटी दो कि मैं इससे रिकवर करूँगा, फिर चाहे कुछ भी हो जाए, ठीक है। तो इस चीज़ को आ, मैंने आपको अभी मेरी स्टोरी बताई। अब मैं आप लोगों को थोड़ा सा ये बताता हूँ कि Overtraining Syndrome से गुज़र रहे व्यक्ति के ऊपर क्या बीतती है, क्योंकि ये लाइक ईजी नहीं होता है। आ, मेरे घर में और पांच लोग हैं मेरे अलावा, पांचों लोग बिस्तर पर लेटते हैं, दस मिनट में सो जाते हैं। मुझे टाइम लग जाता था, लाइक मैं पता है एक एक घंटे तक सिर्फ सोने की कोशिश ही करता था दो साल पहले, ऐसी हालत थी। और एक चीज़ मैंने सीखी लोगों के बारे में इससे, कि जब तक ह्यूमन बीइंग्स के बारे में सीखी कि जब तक कोई चीज़ हमारे साथ में नहीं होती है तब तक हमें पता नहीं चलता है कि किसी और के ऊपर क्या बीत रही है। और इसीलिए ये एक बहुत अच्छी चीज़ होगी अगर कोई हमसे बोले कि उन्हें कोई प्रॉब्लम हो रही है और हमारे उस प्रॉब्लम को ना समझ पाने के बावजूद भी हम उनके साथ कोऑपरेट करें, क्योंकि ना ही सिर्फ हम उनकी लाइफ को ईजियर बनाएंगे बल्कि उनके साथ एक अच्छा रिश्ता भी बनाएंगे। तो मैं मेरे परिवार वालों को बोलता था कि यार मुझे तो नींद नहीं आती है, ऐसा होता है वैसा होता है। सबसे पहली चीज़ जो उन्होंने मुझे बोली, दिमाग का वहम है। ठीक है, उनकी बात भी पूरी तरह से गलत नहीं है। क्यों नहीं है ये सुनो।
कॉन्शियसनेस जहाँ पर जाती है वहाँ एनर्जी जाती है। मतलब जिस चीज़ के बारे में हम बहुत ज़्यादा सोचते हैं वो चीज़ एक्चुअली सच हो जाती है। लॉ ऑफ अट्रैक्शन जानते ही होगे आप लोग। अगर आप अपने बारे में कॉन्स्टेंटली कोई चीज़ सोचते रहोगे, सोचते रहोगे, सोचते रहोगे तो बहुत ज़्यादा चांस है कि आप उस चीज़ को अगर नहीं भी, लाइक अगर वो चीज़ आपके बारे में रियलिटी नहीं भी है ना, तो भी वो बन जाएगी, क्योंकि आप उस तरह की एनर्जीज़ को यूनिवर्स में से अट्रैक्ट करते हो अगर आप ऐसा सोचते हो तो। मैं सोचता था कि मुझे नींद नहीं आ रही है, नींद नहीं आ रही है, नींद नहीं आ रही है, ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, इस कारण से नींद, नींद नहीं आ रही है, बॉडी में ऐसा हो रहा है। बहुत कुछ सोचता था, बहुत सारी चीज़ें तो मुझे अभी याद भी नहीं है। पर हाँ, ये चीज़ सच है, अगर आप बहुत ज़्यादा इस बारे में सोचोगे कि कोई चीज़ आप चाहते हो और वो नहीं हो रही है, तो वो चीज़ एक्चुअली और ज़्यादा समय तक आपको परेशान कर सकती है। इसके बजाय मैनिफेस्टेशन करो। मैनिफेस्टेशन सिखाने वाले करोड़ों लोग हैं दुनिया में, यूट्यूब पर ही बहुत सारे टॉप एजुकेटर्स हैं। अगर मेरी मानो तो रणवीर भैया से सीख लो, वो हिंदी में पॉडकास्ट्स बनाते हैं और उन्होंने इसके ऊपर एक बहुत अच्छा पॉडकास्ट बनाया था। मुझे अगर वो मिल जाता है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। खैर, मैनिफेस्टेशन से बाहर आते हैं और OTS की बात करते हैं। मेरे परिवार वालों ने बोला कि सबसे पहली चीज़ तो मैं दिमाग में बहुत ज़्यादा इस चीज़ को सोच रहा हूँ, इसलिए ऐसा हो रहा है। और ये चीज़ हाँ ठीक है, काफ़ी हद तक सच थी, पर मुझे ये चीज़ उस समय पर इतनी ज़्यादा एक्सेप्टेबल नहीं लगी थी। I was like यार ये क्या बोल रहे हैं यार, मुझे नींद नहीं आ रही और ये बोल रहे हैं कि ऐसा मेरी वजह से हो रहा है। मतलब ठीक है, मुझे ये तो पता था कि मैंने अपनी बॉडी को इतना एक्सप्लॉइट कर लिया है, उसकी वजह से मुझे नींद नहीं आ रही है, तो उसका अल्टीमेट रीज़न मैं था, उसकी पूरी ज़िम्मेदारी मेरी थी और अभी भी है, और इसको ठीक करने की ज़िम्मेदारी भी मेरी ही है। पर उस समय में उस चीज़ को सुनकर एकदम से ऐसा लग रहा था कि ये लोग मुझ पर गलत चीज़ थोप रहे हैं, ऐसा कुछ। सॉरी अगर आप लोगों में से कोई सुन रहा है तो, पर एक्चुअली ऐसा ही लग रहा था। और एक और चीज़ कि वो लोग, क्योंकि उन लोगों के साथ में ऐसा नहीं हो रहा था, ये चीज़ समझ नहीं पा रहे थे कि मुझे कैसा लग रहा था। उन लोगों ने मेरे साथ बहुत कोऑपरेट करा, मम्मी पापा ने अपना रूम दिया मुझे सोने के लिए, बहुत बहुत अच्छी बात है, like I am really grateful, दिल से शुक्रिया आप दोनों को। और भी बहुत सारे चेंजेस करे सब लोगों ने अपनी लाइफ में, थोड़े थोड़े चेंजेस करे और मैं और अच्छे से सो पाया। पर यार इसके बावजूद भी पता है काफ़ी हद तक एक ऐसे व्यक्ति को जिसको कोई ऐसी चीज़ हो रही है जो कि बाकियों को नहीं हो रही, उस व्यक्ति को ऐसा लगता है कि यार मेरे साथ क्यों हो रहा है, इसके साथ में ऐसा लगता है कि बाकी सब उसे समझ नहीं पा रहे हैं। और जब हमें ऐसा लगता है ना कि कोई हमें समझ नहीं पा रहा है, तो ये फीलिंग बहुत ज़्यादा अच्छी फीलिंग नहीं होती है। अगर आप में से किसी को OTS है और वो इसको सुन रहा है ना, तो मैं समझता हूँ आपको कैसा लग रहा है, सच में समझता हूँ। किसी भी इस तरह की लाइक किसी भी ऐसी चीज़ को आप करोगे ना जो कि दूसरे लोग समझते नहीं हैं, तो आप उनका 100% कोऑपरेशन एक्सपेक्ट ना करो तो अच्छा है। अगर आपको इतना कोऑपरेशन मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। उन लोगों को उस कोऑपरेशन के लिए thank you बोलो, अपना ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करो वर्ड्स के थ्रू, एक्शंस के थ्रू, और उन्हें अच्छा फील करवाओ आपकी मदद करने के लिए। लेकिन अगर कोई आपका सपोर्ट नहीं करता है तो आपको खुद को इस चीज़ को याद दिलाना है कि एटलीस्ट आप खुद के साथ हो। मेंटल श्योरिटी दो अपने आप को कि मैं ठीक कर लूँगा इस चीज़ को, ठीक है। अब बात करते हैं OTS से किस तरह से डील करें। अगर आप में से किसी को भी बहुत ज़्यादा मेहनत करने की वजह से OTS हो गया है और आपकी बॉडी रिकवर नहीं कर पा रही, आपको नींद नहीं आ रही, आपको फटाफट इंजरीज हुए जा रही है, या आप इंजर्ड हो, या आपको इन जनरल कुछ भी ऐसी मेडिकल कंडीशन हो गई है जिसको हील होने में समय लगता है, तो सबसे पहले Emotional Stability बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उस चीज़ को बनाओ खुद के लिए। मेरा पिछला पॉडकास्ट देखो, उस चीज़ में इसके बारे में बहुत डिटेल में बात करी है। मेंटल श्योरिटी तो बस उसका एक छोटा सा पार्ट है। इसके बाद OTS से एग्जैक्टली डील करने के लिए इस चीज़ को याद रखो, सबसे पहले समय लगेगा, क्योंकि OTS एक दो दिन में नहीं होता है, कई महीनों में होता है, और उससे डील करने में आपको कई महीने तो लगेंगे ही एटलीस्ट, पर पूरी तरह से रिकवर करने के लिए आपको कुछ साल लग जाएंगे। एक दो साल में आप काफ़ी ज़्यादा रिकवर कर सकते हो, लेकिन पूरी recovery के लिए बहुत सारे बहुत सारे टाइम की ज़रूरत है एक्चुअली। तो अगर आपको OTS हुआ है, सबसे पहले बहुत रिलीजियसली दिन में कम से कम आठ नौ घंटे अपनी बॉडी को सोने के लिए दो, ठीक है। बाकी चीज़ों को एलिमिनेट कर दो अपनी लाइफ से जो कि आपको आठ नौ घंटे सोने नहीं देती है, क्योंकि अगर आप अभी अच्छे से सोओगे तो धीरे धीरे करके आपकी बॉडी रिकवर कर पाएगी और एक टाइम वापस ऐसा आ जाएगा जब आप लेट होगे और आपको नींद आ जाएगी, ठीक है। Overtraining Syndrome में आप ऐसा सोच ही नहीं सकते कि जब मेरी बॉडी बहुत ज़्यादा थक जाएगी तब मैं अपने आप सो जाऊँगा, <laughs> क्योंकि Overtraining Syndrome में ऐसा हो ही नहीं पाता है, ठीक है। धीरे धीरे जब आप कुछ महीनों सालों तक अच्छी नींद लोगे तो हाँ ज़रूर ऐसा हो पाएगा, आपकी बॉडी के स्लीप से रिलेटेड सारे फंक्शंस वापस से रिस्टोर हो जाएंगे। लेकिन बॉडी को भी खुद को ठीक करने में समय लगता है, तो कुछ महीनों या कुछ सालों की ज़रूरत तो आपको होगी ही सही। अपने आप को मेंटल श्योरिटी दे दो कि मैं इसको ठीक कर लूँगा। इसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और वो है Sleep Hygiene को मेंटेन करना। अब देखो Sleep Hygiene क्या होता है।
वो ऐसी वो ऐसे फैक्टर्स होते हैं जो कि आपको एक अच्छी नींद लेने में हेल्प करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके रूम में एकदम अंधेरा होना चाहिए। इतना अंधेरा कि आप आँख खोलो और आपको कुछ दिखे ही नहीं। ठीक है? ठंडक होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंड नहीं होनी चाहिए आपके कमरे में। ट्वेंटी सेवन डिग्री के आसपास टेम्परेचर रहेगा तो आप कंफर्टेबली सो पाओगे। इसको ऊपर नीचे भी कर सकते हो, डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी को क्या सूट होता है। इसके साथ में बहुत ज़्यादा साइलेंस होना चाहिए आपके रूम में। बाहर की आवाज़ें नहीं आना चाहिए, या यूँ कहूँ कि किसी भी तरह की आवाज़ें नहीं होना चाहिए जो कि आपको सोने नहीं देंगी, क्योंकि थोड़ी सी आवाज़ और आपकी नींद पूरी डिस्टर्ब हो जाएगी। ठीक है, ऐसा नहीं कि थोड़ी बहुत आवाज़ हुई, थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस हुआ, वापस हो गए, नहीं, ऐसा नहीं होता है OTS में। तो इस चीज़ को इंश्योर करो कि आवाज़ें नहीं आ रही हो, लाइट नहीं हो रूम में, टेम्परेचर अच्छा हो। चौथी चीज़, आपकी मैट्रेस आपकी पीठ का अच्छे से ध्यान रखे, एकदम समतल मैट्रेस होनी चाहिए। समतल से मेरा मतलब है ऐसी, मतलब जिसमें ऊपर नीचे नहीं हो रहा हो। इसके साथ में आपका पिलो आपकी गर्दन की लेंथ के लिए ठीक हो, क्योंकि अगर आप करवट लेकर सोते हो, मतलब आप अपनी साइड पर टर्न होकर सोते हो, तो आपकी गर्दन ऐसी हो जाती है या ऐसी हो जाती है। और अगर आप आ, सिर्फ अपनी पीठ के ऊपर सोते हो तो आपकी गर्दन ऐसी हो जाती है। तो इन तीनों कंडीशंस में आपकी गर्दन का ध्यान रखने लायक पिलो होना चाहिए। वो पिलो बहुत ज़्यादा हार्ड ना हो तो अच्छा है। अगर आपको हार्ड पिलो की आदत है और आपको ऐसा ही पिलो रखना है तो आप ऐसा भी रख सकते हो। इस चीज़ को इंश्योर करना कि जो पिलो की मोटाई है उसकी वजह से आपकी गर्दन ना दुखे सुबह उठने के बाद, ठीक है। ये हो गई Sleep Hygiene. इसके अलावा Nutrition, रिलीजियसली अपनी बॉडी को सही मात्रा में प्रोटीन दो, ठीक है। जितने पाउंड्स में आपका वेट है ना, उतना ग्राम प्रोटीन आपको रोज़ लेना ही चाहिए अगर आप एक एथलीट हो और आप Overtraining Syndrome se recover कर रहे हो। अगर आप एथलीट नहीं भी हो और रिकवर कर रहे हो किसी भी चीज़ से, तो भी आपकी बॉडी में ज़्यादा प्रोटीन बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करेगा। तो आप जितना पाउंड्स में वेट है उतना प्रोटीन ले सकते हो। और इसी के साथ में कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स का भी ध्यान रखोगे तो बहुत अच्छा होगा। इस सब के साथ में एक चीज़ जिसकी मैंने थोड़ी देर पहले भी बात करी, Emotional Stability, उसके ऊपर यार पॉडकास्ट बनाया, उस चीज़ को देख लो। लाइक एक्चुअली उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल में इस पर बात करी है। यहाँ पर एक और चीज़ ऐड करूँगा कि उन लोगों के साथ में टाइम स्पेंड करो जो कि आपको समझते हों, जो कि आपको अच्छा फील करवाते हों और जिनके साथ में रहना आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता हो, ठीक है। ऐसे लोगों के साथ में रहो दिन भर, ये लोग आपको मेंटली चिल्ड रखेंगे, आप कूल डाउन रहोगे, एंग्जाइटी नहीं होगी कि यार रात को नींद आएगी कि नहीं आएगी। मैं सोचता था ऐसा, पता है OTS हुआ था तब, पर अब नहीं सोचता हूँ। गरीमत है मेरे फ्रेंड्स की और मेरी फैमिली की, जिन्होंने मुझे बहुत अच्छे से रखा और इस चीज़ ने बहुत ज़्यादा हेल्प करी है। लाइक एक्चुअली ऐसे लोगों के साथ में रहना जिनके साथ में आपको अच्छा लगता है, आपको इमोशनली बहुत ऐसे लोगों के साथ में रहना जिनके साथ में रहना आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, आपको बहुत ज़्यादा खुश रखेगा और मेंटली साउंड रखेगा, ठीक है। कभी-कभी Overtraining Syndrome की वजह से लोग कुछ ज़्यादा गुस्सैल हो जाते हैं, पर वो एंग्जाइटी का एक ट्रांसलेशन होता है, मतलब वो गुस्सा एक्चुअली एंग्जाइटी की वजह से बन जाता है, या कभी-कभी एंग्जाइटी एक्सप्रेस हो जाती है उस तरह से। तो ऐसी चीज़ें हो जाती है यार, like Overtraining Syndrome easy चीज़ नहीं है डील करने के लिए, पर इससे डील किया जा सकता है। आप कर सकते हो और आप कर जाओगे। ज़रूरत है सिर्फ एक The Commitment की। खुद से बोल दो ये वीडियो पॉज करके कि जो भी होगा मैं इससे डील कर लूँगा, मैं इससे ठीक हो जाऊँगा और मेरी लाइफ फिर से नॉर्मल हो जाएगी। नॉर्मल तो क्या, पहले से बेहतर हो जाएगी। इस तरह का वादा करो खुद से और उस वादे पर अड़े रहना। तो ये था आज का पॉडकास्ट। रेस्ट डेज लो, अपने आराम को बहुत सीरियसली लो, अपने Nutrition को सीरियसली लो, अपनी नींद को बहुत सीरियसली लो और अपनी ट्रेनिंग को भी सीरियसली लो, ठीक है। सब कुछ बैलेंस में बनाकर चलोगे तो बहुत ज़्यादा लंबे समय तक, कई डेकेड्स तक अच्छे से आप अपने एथलेटिक करियर को कंटिन्यू कर पाओगे। अगर बैलेंस बिगाड़ा, ज़्यादा ट्रेनिंग कर ली, Overtraining Syndrome हो जाएगा, कम ट्रेनिंग करी, आपके स्किल्स पीछे रह जाएंगे। बैलेंस बनाकर रखो, क्योंकि अगर बैलेंस बिगड़ा तो आप अपने पूरे पोटेंशियल तक नहीं पहुंच पाओगे। लाइफ में कहीं भी अपने पूरे पोटेंशियल तक पहुंचने के लिए अलग-अलग एस्पेक्ट्स में बैलेंस बनाकर रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप इस बैलेंस को बनाने के बारे में सोचो, इस चीज़ के बारे में सोचो कि आप अपनी नींद को कैसे बेहतर बना सकते हो, आप Sleep Hygiene को कैसे फॉलो कर सकते हो। Emotional Stability वाला पॉडकास्ट देख लेना, उसके बाद ये सोचना कि आप अपने आप के लिए Emotional Stability कैसे क्रिएट कर सकते हो इस समय में। और मैं आप लोगों से मिलता हूँ अगले पॉडकास्ट में। अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना उसके साथ में जिसको इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। आई गाइस, पीस।